नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में मैं बना रही हूँ बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइनर हैंडबैग या फिर पर्स। इस तरह का जो बैग है ना वो सभी को बहुत पसंद आता है। दिखने में जितना सुंदर है बनाने में उतना ही ज़्यादा आसान है। शेप और साइज़ सब कुछ देखिए कितना परफेक्ट है, कलर भी इसका बहुत ही प्यारा है। पूरी फिनिशिंग के साथ ये बैग बना हुआ है। एक पॉकेट बैग में मैंने अंदर की तरफ लगाया है। इसके अलावा इसमें देखिए तीन पॉकेट बाहर की तरफ है। एक ये बड़ा सा पॉकेट है, इसके अलावा एक ये छोटा सा पॉकेट है जिसमें कि आप कार्ड्स वगैरह रख सकते हैं, और एक पॉकेट है जिसमें कि जिप नहीं लगा हुआ है। आप ना इस बैग को किसी भी फैब्रिक से बना सकते हैं। अगर आपके पास ब्लाउज़ का कपड़ा हो या सूट का कपड़ा हो तो उससे भी इस बैग को बना सकते हैं। सबसे ऊपर ये मैंने ब्लाउज़ का कपड़ा लिया है, फिर बीच में फॉर्म रखा है और नीचे अस्तर। अस्तर के लिए आप नया पुराना कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपको फॉर्म नहीं मिल पा रहा है ना तो आप उसकी जगह शॉपिंग बैग भी ले सकते हैं। अब तीनों को मिला के ना इस तरह से सीधी सिलाई कर लेनी है, तो इसी को क्विल्टिंग कहते हैं। अब ये एक साइड से सिल गया है ना, अब दूसरी साइड से भी ना इसी तरह से सीधी सिलाई कर लेनी है। तो अब ये क्विल्टिंग करने के बाद एक्स्ट्रा कपड़ा जितना है साइड से ना सबको कट कर लेंगे। अब इसका मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो इसकी जो लंबाई है ना वो है साढ़े उन्नीस इंच और चौड़ाई है ग्यारह इंच, यानी कि नाइनटीन पॉइंट फाइव इंच इसकी लंबाई और इलेवन इंच इसकी चौड़ाई है। अब इसके बाद हमें पॉकेट भी रेडी करना है। तो दो पीस ये मैंने पॉकेट बनाया है, क्विल्टेड पीस है, अस्तर फोम दोनों में लगा हुआ है। दोनों की जो लंबाई है वो है साढ़े नौ इंच और चौड़ाई है छः इंच। नाइन पॉइंट फाइव इंच लंबाई है और सिक्स इंच चौड़ाई है दोनों की। अब इसमें से कोई सा भी एक पीस हमें लेना है। अब छः इंच लंबा जिप लेना है। जिप को देखिए दोनों भाग को अलग कर लेना है। फिर ये एक साइड कपड़े के ऊपर जिप को देखिए उल्टा रखना है और फिर सिल लेना है। अब जिप को ऊपर की तरफ करके फिर यहाँ पर प्रेस स्टिच करना है। इसी तरह से जिप का जो दूसरा भाग है उसको कपड़े के दूसरे साइड में उल्टा रखना है इस तरह से और फिर सिल लेना है। अब इसको भी ऊपर की तरफ करेंगे जिप को और फिर यहाँ पर प्रेस स्टिच करना है। अब इसमें रनर को डाल लेते हैं।
रनर लगाने के बाद इस जो पॉकेट है इसको ना उल्टा कर लेते हैं। अब उल्टा करने के बाद ना ये जहाँ पर ये जिप लगा है ना, यहाँ से इसको इस, इस तरह से मोड़ना है और फिर साइड इसका दोनों साइड है ना उसको सिल लेना है। अब ये छोटा वाला पॉकेट रेडी हो गया है। अब इसको सीधा कर लेते हैं। अब जो दूसरा वाला पॉकेट है उसको लेना है। कोना वगैरह इसका देखिए अच्छे से निकाल लें। अब ये जो दूसरा बड़ा वाला पॉकेट है उसमें हमें जिप को लगाना है, तो उसके लिए पहले इसमें ऊपर की तरफ शेप देना है। तो बीच से फोल्ड करेंगे और लगभग इस तरह से एक इंच पे निशान लगा के और थोड़ा सा ये गोलाई देंगे इसको। अब इसको कट कर लेना है। तो ये एक इंच निशान लगा के ये मैंने गोलाई दे दी है। अब इसको अब देखिए पूरा ये पॉकेट में इसी के बराबर नाप के फिर जिप कट कर लें और पूरा एक साइड पहले जिप ना कपड़े के ऊपर उल्टा रख के सिल लेना है। अब जिप को देखिए इस तरह से पलटना है और फिर दूसरी साइड इस पर प्रेस स्टिच करना है। अब इसमें रनर डाल लेते हैं। आप ना इसमें दोनों साइड से रनर डालें तो ज़्यादा अच्छा होगा, तो मैंने इसमें एक ही डाला है। अब उसके बाद जो छोटा वाला पॉकेट है उसको इसके ऊपर जहाँ पर जिप लगा है वहाँ पर इस तरह से रखते हुए और फिर इसको तीन साइड से सिलना है। ऊपर की तरफ हम नहीं सिलेंगे, बस ये यहाँ से फिर ये तीन साइड इसको सिल लेना है। अब वापस से देखिए इस पर यहीं से मशीन को घुमाते हुए एक सिलाई इसके ऊपर और कर लेना है। अब ये पॉकेट जो छोटा वाला बन गया है, इसके बाद क्या करना है, नीचे की तरफ इसमें पाइपिंग करनी है। तो लगभग डेढ़ इंच चौड़ा कपड़ा लेना है और फिर उसको अंदर की तरफ इस तरह से थोड़ा सा मोड़ते हुए दोनों साइड और इसको सिल लेना है। अब इसको दूसरी तरफ पलट कर फिर डबल फोल्ड करते हुए सिल लेना है।
अब पॉकेट को बैग के ऊपर लगाना है तो बैग को ना बीच से फोल्ड करेंगे, पहले इसमें बीच में निशान लगा लें, क्योंकि इसी निशान के ऊपर ही हमें पॉकेट को लगाना है। अब ऊपर भी देखिए सेंटर में निशान लगा लें। अब जो सेंटर में ये निशान हमने लगाया है ना, वहाँ से ढाई इंच नीचे, ढाई मतलब टू पॉइंट फाइव इंच नीचे निशान लगा लें इस तरह से। अब जो पॉकेट है उसमें भी सेंटर पे निशान लगा लेना है। तो इसको भी देखिए इस तरह से बीच से फोल्ड करेंगे और ऊपर एकदम बीचों बीच निशान लगा लेना है। अब दोनों निशान को इस तरह से मिलाते हुए और चारों साइड से इसको पूरा सिल लेना है। देखिए सेंटर से ये थोड़ा सा ऊपर ही रहना चाहिए, लगभग डेढ़ इंच ऊपर रख के तब इसको सिलना है। अब पूरा सिलने के बाद ना यहाँ पर लेस लगा रही हूँ, तो ये ऑप्शनल है, आपने इसके ऊपर थोड़ा डिज़ाइनर लेस लगाया, मुझे इसके ऊपर स्टिकर लगाना है ना, इसलिए मैं ये प्लेन लेस लगा रही हूँ। अगर आपको लेस वगैरह नहीं पसंद है तो बिना लेस के भी ये बैग बहुत सुंदर लगता है। अब ये लेस लग गया है। अब अंदर वाला जो पॉकेट है उसको रेडी कर लेते हैं। तो अंदर वाला जो पॉकेट है इसकी चौड़ाई सात इंच है और लंबाई इतनी ही इसी के बराबर है, बैग के बराबर है। अब ये कपड़े के ऊपर जिप को उल्टा रख के सिलना है, फिर जिप को ऊपर की तरफ करके प्रेस स्टिच करना है। अब ये जिप लगाने के बाद जैसे कि हमने ये सामने वाला पॉकेट लगाया है, वैसे ही इसमें ये अंदर की तरफ भी पॉकेट लगाना है। तो ये सेंटर में निशान लगा ले अंदर की तरफ बैग में, क्योंकि पॉकेट को उसके ऊपर ही रख के सिलना है। अब ऊपर से ना ये डेढ़ इंच पे निशान लगा लें। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से पॉकेट को रखते हुए और फिर नीचे की तरफ एक बार मोड़ते हुए तब सिलना है। अब नीचे की तरफ देखिए एक बार इस तरह से मोड़ लेंगे और फिर इसको सिल लेते हैं। अब सारे पॉकेट लग चुके हैं। इसके बाद बेल्ट बना लेते हैं। तो बेल्ट के लिए ये दो पीस हमें लेना है, जिसकी लंबाई है बीस इंच और चौड़ाई है दो इंच। अब क्या करना है, इसको दोनों किनारे से मोड़ना है, फिर बीच से मोड़ के सिल लेना है। अब ये दोनों बेल्ट बन गया है, इसको हमें बैग में लगाना है। तो यहाँ साइड से तीन तीन इंच पे निशान लगा लेना है। तो ये तीन इंच पे निशान मैंने लगा लिया है। इसी तरह से दूसरी साइड भी तीन इंच पे निशान लगा लेना है। अब ये जो निशान हमने लगाया है इसी के ऊपर बेल्ट को रखना है और फिर इसको सिल लेना है।
अब ये बेल्ट लग चुका है, इसके बाद हमें इसमें जिप लगाना है ऊपर की तरफ। तो जिप को देखिए इस तरह से बीच से अलग कर लेंगे। एक भाग है जो उसको बैक के एक साइड में इस तरह से उल्टा रखते हुए सिल लेना है। अब इसको जिप को और बैक बेल्ट जो है ना दोनों को ऊपर की तरफ करके फिर यहाँ पर प्रेस स्टिच करना है। अब इसी तरह से दूसरी साइड भी जो जिप का दूसरा भाग है उसको सिलना है। अब यहाँ पर भी जिप को और बेल्ट को दोनों को ऊपर की तरफ रखना है और फिर इसके ऊपर प्रेस स्टिच करना है। तो अब ये जिप लग गया है, अब इसमें रनर को लगा लेते हैं। अब ये जिप लग गया है, अब बैग को उल्टा कर लेते हैं। अब जो सेंटर में निशान लगा है ना, वहाँ से देखिए लगभग ये एक इंच इस तरह से अंदर की तरफ मोड़ते हुए दोनों साइड इसको पकड़ते हुए सिल लेना है। तो ध्यान से देखिए इसी तरह से बस नीचे यहाँ बीच में सेंटर में इस तरह से फोल्ड करके और इसको सिल लेना है। अब ये दोनों साइड सिलने के बाद यहाँ पर पाइपिंग करना है। तो लगभग डेढ़ इंच चौड़ा कपड़ा लेना है और अंदर की तरफ इस तरह से दोनों साइड फोल्ड करते हुए और पूरा सिल लेना है एक साइड। अब यहाँ देखिए एक साइड सिलने के बाद इसको दूसरी तरफ पलट कर फिर डबल फोल्ड करते हुए सिल लेना है। अब इसी तरह से दोनों साइड पाइपिंग कर लेना है। अब ये दोनों साइड पाइपिंग हो चुका है, बैग एकदम कंप्लीट है। फटाफट से बैग को सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद ये जो प्लेन लेस मैंने लगाया है ना, इसके ऊपर स्टिकर लगा रही हूँ। तो ये रेडीमेड स्टिकर मार्केट में आता है, बहुत ही बढ़िया होता है। आप इसको किसी भी फैब्रिक के ऊपर लगा सकते हैं। फेवी गम जो आता है उसकी मदद से इसको कहीं भी चिपका सकते हैं। तो अब ये फेविक्विक जो फेवी गम है उसको लगा के फिर उसके ऊपर ये स्टिकर को मैं लगा ले रही हूँ। तो देखिए अब ये बैग और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा है और ये कभी भी नहीं निकलेगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.